Hello everyone, आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे about factors affecting school readiness मतलब कि अगर कोई भी बच्चा school जाना चाहता है या वो चाहता है कि वो अपनी education पूरी करे तो ऐसे कौन से factors हैं जो school के लिए मतलब वो एकदम से उसको prepare करते हैं कि हाँ वो जा सकता है नहीं जा सकता है उसका मन कितना होता है वो चारो पांचो चीज़े आज हम लोग discuss करेंगे इस वीडियो में ठीक है और आपको ये वीडियो अच्छी लगते हैं तो like, comment, subscribe और share करना बिल्कुल मत भूलिएगा तो सबसे पहला factor जो हम लोग पढ़ेंगे that is family background नो कोई भी बच्चा स्कूल जाता है नहीं जाता वो family पे बहुत निर्भर करता है कैसे निर्भर करता है for suppose, एक जैसे एक normal सी चीज है, हम लोगों के parents है हम लोगों का बच्पन में कभी मन नहीं होता था कि नहीं ममी नहीं जाना, ये नहीं करना, वो नहीं करना तो ममी कहते थी नहीं उठो, जाओ, school जाना है तुमको तो there was always a motivation and inspiration कोई नहीं हमेशा होता था, जो हमको कहता था कि नहीं भई, school तो जाना ही जाना है, ठीक है तो कई बर क्या होता है, कि एक बच्चे का मन नहीं होता जाने का लेकिन family motivate करती है, कि नहीं बटा, आपको school तो जाना पड़ेगा because it's a good thing, और ऐस इस तरह से करके ठीक है, now healthy and learning environment play an important part in child growth यानि कि एक proper healthy and learning environment जो होता है, वो बच्चे की growth में बहुत important role play करता है, अगर family ऐसी है, जो बच्चे को encourage करे to learn new things, to understand new things, तो बच्चा automatically school जाने के लिए उसका मन करेगा, वो सोचेगा about going to school, ठीक है, now second factor which is important here is health, health क्यों जरूरी है, जैसे की health की वज़े से क्या होता है, आप suppose जिस दिन आपकी तबेद बहुत अच्छी होती है, आप बहुत active feel कर रहे होती, आप बिल्कुल नीन नी आ रही होती, उस दिन आपका school जाने का भी मन करता है, पढ़ाई करने का भी मन करता है, तो वहाँ पर क्या बात करें है, कि health बहुत important role play करती है, अगर कोई बच्चा specially abled है, उसको कोई दिक्कत है, लेकिन अगर वो healthy है, तो वो अराम से school जा सकता है या है, मतलब जा सकता है या सकती है under all circumstances, यहाँ पर किस चीज ने role play किया, यहाँ पर health ने role play किया, मतलब की चाहे कोई दिक्कत भी थी, लेकिन अगर health सही थी, तो वो बच्चे का मन करेंगा, school जाने का, ठीक है, health related preventive measure should be taken from the starting, और ध्यान रखना चाहिए है कि बच्चों की सेहत का शुरू से ध्यान रखा जाए, उनको proper जैसे कितना पॉष्टिक आहार या अच्छा वाला nutrition, वो हमको उनको देना ही चाहिए, ठीक है basically nutrients होते हैं, जो उनके खाने में properly होने चाहिए, and other things as well, अगर वो specially abled हैं, तो definitely उनको और जादा extra care की ज़रूरत है, now social and economic condition, third factor के बारे में बात करते हैं, देखो, child should be made secure from social and economical perspective, what does that mean, यानि कि बच्चे को, हम लोगों को क्या करना है, secure बनाना है, कि वो बच्चा, मतलब जो भी system में आजकल का, जिस पह सापसर है, उसके आसपास के लोग, उन सब के सापस बच्चा थोड़ा सा secure feel करे, एक बच्चा है, जिसके parents उसकी education पर खर्च नहीं करते हैं, वो से भार काम करवाते हैं, I am just giving you an example, तो वो बच्चा ना socially, ना वो economically, वो बिल्कुल भी secure feel नहीं करेगा, तो पढ़ाई तो बहुत दूर की बात होगी, school तो बहुत दूर की बात हो तो वो अपनी education कैसे पूरी करेगा वो बच्चा, तो poor background का बच्चा आजकल effort नहीं कर सकता, current अगर हम educational system की बात करें, child drop out from the school, कई बार बच्चे क्या करते हैं, जल्दी से school छोड़ देते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि घर के लिए पैसे कमानी हैं, बहुत सारे और factors होते ह या फिर हमारे पास पैसों की कमी है, like low income की वज़े से कई बार बच्चे school छोड़ देते हैं, so there can be many factors, poor financial background या फिर inadequate facilities, उस बच्चे के पास proper background, अच्छा मतलब पैसे नहीं हैं कि वो चुका सके, and inadequate facilities, अच्छी facility भी बच्चे को नहीं मिल रही है, cultural barriers, यानि कि अगर बच्चे difference होते हैं, जैसे कि आपकी class में हो सकता है, कोई और मतलब जिसे कहते हैं कि language के बच्चे हो सकते हैं, या और कहीं और जगे से belong कर सकते हैं, और हम लोग वहाँ एकदम जाएं, और हमें लगे कि हमारे culture से अलग culture इन लोगों का है, तो adjust होने में problem होती है, जैसे एक छोटा सा case ले लिजे, आप बाहर की country में जाते हैं, तो आपको वहाँ पर हर एक चीज नहीं दिखेगी, आपको यह नहीं लगेगा कि हाँ यह तो हमारे वहाँ भी normally है, नहीं, आपको बहुत सारी नहीं चीज़े दिखेंगे, तो it will take some time to adjust according to the culture, ठीक है, कभी कबार social and financial barrier भी distress पैदा क classroom, बहुत ही जरूरी है कि बच्चा जिस classroom में पढ़ रहा है, जिन लोगों के साथ पढ़ रहा है, that should be positive, वो involvement एक बहुत important role play करता है, बच्चे के मन में कि वो school जाए, ना जाए, वो कितना आराम से जा सकता है, एक बच्चा directly affect होता है by the classroom environment, so this is something which we need to understand, कि बच्चे को सिर्फ सिर्फ कोई एक factor नहीं है कि वो जाना चाहता है, नहीं जाना चाहता हम इस पर बात खतम करते हैं, no, there are several factors, ऐसे बहुत सारे factors हैं, जो इस चीज को, मतलब, you know, affect करते हैं कि बच्चे को स्कूल जाना अच्छा लगता है, वो जाएगा, नहीं जाएगा, you know, what all things are there, so this is a video about the factors which affect the school readiness, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, तो आप लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, आप नीचे कमेंट बॉक्स में, कमेंट कर सकते हो कि आपको किस टॉपिक पर वीडियो देखनी है, कि आपको कोई पर्टिकुलर टॉ नहीं मिला है, BSC, MSC दोनों का, उसके इलावा आप लोग जो प्लेलिस्ट है ना मैं नीचे डिस्क्रिप्टिन बॉक्स में सारे लिंक्स शेयर कर दूंगी, आप वो प्लेलिस्ट में भी जितने भी लिंक्स हैं, उनको खोल के देख सकते हो, उसमें प्लेलिस्ट मतलब कुछ नोट्स की फॉर्म में हैं, कुछ पीपीटी की फॉर्म में आपको दोनों मिल जाएंगी, so I'll take your leave and आपको